यह जो नज़ारा आप अभी देख रहे हैं यह Ranthambore का स्वर्ग कहा जाता है। यह Ranthambore का जंगल कई जंगली जानवरों का घर है और इस Ranthambore के जंगल में दो प्रकार के हिरन पाए जाते हैं। एक हिरन को हम सांबर डियर कहते हैं और दूसरे हिरन को हम स्पॉटेड डियर के नाम से जानते हैं। यह जो आप अभी इस वीडियो क्लिप में देख रहे हैं यह एक स्पॉटेड डियर है और ये अपने बच्चों के साथ में और अपनी फैमिली के साथ में यहाँ पर भोजन का आनंद ले रहे हैं। यह Ranthambore की एक फेमस लेक है और इस लेक पर ज़्यादातर सांबर डियर अपने भोजन का आनंद लेने के लिए और पानी पीने के लिए आते रहते हैं। लेकिन यहाँ पर इनका शत्रु इन पर हमेशा घात लगाए बैठा रहता है और इन जानवरों का सबसे बड़ा शत्रु यहाँ का राजा टाइगर होता है और यह टाइगर का सबसे प्यारा फूड होता है। जब यह जानवर पानी पीने के लिए यहाँ पर आते हैं तो इनका ऊपर मगरमच्छ भी यहाँ पर घात लगाए बैठा होता है और टाइगर के अलावा यहाँ इनका सबसे बड़ा जो दूसरा सबसे बड़ा जो दुश्मन होता है वह लेपर्ड होता है। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे कि इन हिरणों में से किसकी मौत लिखी है और कौन इसे मारेगा और मौत से बेखौफ हिरन अपने जीवन का आनंद ले रहे हैं। और अचानक कुछ ही क्षण में एक टाइगर इन हिरणों पर हमला कर देता है और यह Ranthambore की कोई नहीं एक फेमस टाइग्रेस और Riddhi है। तो आज फिर एक डियर को एक टाइगर ने मौत के घाट उतार दिया बड़ी चालाकी से। तो आज आपने देखा एक और शानदार वाइल्ड लाइफ का वीडियो, कैसे टाइगर ने अपने शिकार को बड़ी शानदार इन झाड़ियों में छिपकर उस पर अटैक कर दिया और उसको अपना शिकार बना लिया। तो ऐसे ही वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और thanks for watching. Like, comment and share. जय हिंद, जय Bharat. Love you guys and keep supporting.